Hello students, my name is Madhu Bhalla. Last time हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है पढ़ा था, respiration in a living organism, तो उसका एक पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो रखा है और अब सेकंड पार्ट आ रहा है इसका कि breathing in other animal. तो सबसे पहले जो है मैं आपको बोलूँगी कि जिन्होंने वो फर्स्ट पार्ट नहीं देखा आप पहले उसको देखो, आफ्टर that तभी आपको ये समझ आएगा कि हम इसमें किसकी बात कर रहे हैं। अब देखो, चाहे वो ह्यूमन हो, प्लांट हो, ह्यूमन हो, प्लांट हो या एनिमल्स हो, ठीक है, जितने भी एनिमल्स हैं, जहाँ ह्यूमन है जहाँ प्लांट्स हैं, तो ये भी सारे सांस लेते हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म इसीलिए इनको बोला जाता है कि जो सांस लेते हैं उनको लिविंग ऑर्गेनिज्म बोला जाता है। यहाँ पे जो ब्रीदिंग है हर एक एनिमल में, जो एनिमल की बात कर रहे हैं तो एनिमल जो है, कुछ एनिमल गिल्स के थ्रू सांस लेते हैं, कुछ एनिमल जो हैं कह सकते हो स्किन के थ्रू होते हैं, ठीक है, किसी के जो है स्पाइरेकल होते हैं, ठीक है, कईयों का ट्रैकियल सिस्टम होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि कई जो है गिल्स के थ्रू, स्किन के थ्रू, स्पाइरेकल, लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं। तो ये सारा ब्रीदिंग सिस्टम है, तो ये सब में डिफरेंट होता है। अब देखो, अगर मैं बात करूं एनिमल की बात करूं, क्योंकि हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है ह्यूमन बीइंग का ऑलरेडी पढ़ रखा है, वो फर्स्ट पार्ट में था, आप उस वीडियो को जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है, वहां पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आपको मैं इतनी गारंटी देती हूँ आपको दोबारा बुक पढ़नी नहीं पड़ेगी। लेकिन अब जैसे हम एनिमल का अब डिस्कस कर रहे हैं तो हम इसमें यहाँ पे जैसे कई जो एनिमल्स गिल्स के थ्रू, कई स्किन्स के थ्रू और लंग्स के थ्रू और स्पाइकल के थ्रू सांस लेते हैं, ब्रीदिंग उनकी चलती है, उसके बारे में समझेंगे। सबसे पहले मैं जो स्टार्ट करने जा रही हूँ, मैं सबसे पहले एग्जाम्पल ले रही हूँ कॉकरोच का, ठीक है। कॉकरोच के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें क्या होते हैं, इनके साइड में स्मॉल ओपनिंग होती है। कॉकरोच में small small opening on the side of on the side on the side of its body, इनकी बॉडी में जो है साइड में ओपनिंग होती है। ये जो ओपनिंग होती है इनको बोला जाता है स्पाइरेकल, ठीक है।
आप साथ साथ नोट कर सकते हो, क्वेश्चन आपको मैं साथ साथ बता रही हूँ। अगर आपको बोला जाता है कि कॉकरोच जो है कि में जो है एयर कैसे एंटर करती है, तो वो ड्यू टू स्पाइरिकल एंटर करती है। अब इसका सिस्टम आपको समझना पड़ेगा। होता क्या है, जब जो ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन रिच एयर, जिस एयर में ऑक्सीजन ज़्यादा है, तो ये जो है कहाँ जाती है, तो ये जो है स्पाइरिकल के थ्रू कह सकते हो कि यहाँ पे ट्रैकियल ट्यूब में जाती है, ट्रैकियल ट्यूब, ठीक ठीक। यहाँ पे जो है जैसे insect have a network of air tube is called trachea for gas exchange. यहाँ से गैसेज एक्सचेंज होती हैं और यहाँ पे जो गैसेज जो आ रही हैं, मतलब ऑक्सीजन आई, तो ये क्या होएगा, ट्रैकियल ट्यूब होती है यहाँ पे, तो यहाँ पे डिफ्यूज हो, डिफ्यूज ये जो एयर एंटर करी थी डिफ्यूज इनटू बॉडी टिश्यू, तो उस एयर को बॉडी टिश्यू जो है डिफ्यूज करते हैं। कहने का मतलब ये है कि, कहने का मतलब है कि इसमें जो अगर शॉर्ट समरी समझो तो ये स्पाइरिकल है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ कि जो ऑक्सीजन थी जिसमें ज़्यादा एयर के अंदर, वो किसके rushes through spiracle into spiracle से, मतलब ऐसे समझ लो, पहले यहाँ पे गई ऑक्सीजन स्पाइरिकल, तो वापस जो है आ रही है वो यहाँ पे जाएगी ट्रैकियल ट्यूब के अंदर, तो यहाँ पे diffuse into the body part और रीचेस द, ये किसके कहाँ पे पहुंचेगी, reaches every cell of the body. तो हमारे हर सेल को ये पहुँचा दी जाती है, एवरी सेल ऑफ बॉडी, समझे। कहने का मतलब है कि कॉकरोच में क्या होता है, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनो। कॉकरोच में साइड में ओपनिंग्स होती हैं जिनको बोला जाता है स्पाइरिकल। होता क्या है कि यहाँ पे लिखो स्पाइरिकल, होता क्या है कि जो हवा में ज, जो जो हवा अंदर जाएगी, जो ये सांस लेते हैं, उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई होगी। जब ऑक्सीजन जो है स्पाइरिकल के थ्रू ट्रैकियल ट्यूब में एंटर करती है, तो यहाँ पे ये जो गैसेज हैं वो डिफ्यूज हो जाती हैं। आफ्टर that उनको हर एक सेल में सप्लाई कर दिया जाता है, ठीक है, अपने आप जो है सप्लाई हो जाती है। अगर मैं इसी तरह बात करूँ कि अब देखो ऑक्सीजन तो गई, लेकिन इनके अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड भी तो बाहर आएगी ना, तो इसी तरह अगर कोई सेल है, अगर उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रही है, ठीक है, तो वो कहाँ जाएगी, अब यहाँ पे उल्टा होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ट्रैकियल ट्यूब में आएगी, ठीक है, और यहाँ से मूव्ड आउट हो जाएगी, मूव्ड आउट करेगी स्पाइरल, स्पाइरिकल से।
समझे? यहाँ पे उल्टा था, यहाँ पे उल्टा है, मतलब जब ऑक्सीजन एंटर कर रही है तो वो स्पाइरिकल के थ्रू कर रही है, मतलब एंटर स्पाइरिकल के थ्रू, फिर ट्रैकियल ट्यूब में आती है, यहाँ पे गैसेस डिफ्यूज हुई तो हर एक सेल को मिल गई। लेकिन जब अब इस सेल में से वापस जो है, मतलब कॉकरोच में से जो कार्बन डाइऑक्साइड वापस आएगी वो कहाँ जाती है, पहले वो जो है जाएगी ट्रैकियल ट्यूब में, वहाँ से मूव आउट कहाँ होएगी, स्पाइरिकल में, ठीक है। तो ये इसका एक सिस्टम है जहाँ पे हम बात करते हैं। तो यहाँ पे जो एयर ट्यूब है, कह सकते हो कि दीज एयर ट्यूब और tracheal are found only insect, मतलब यहाँ पे जो है एयर ट्यूब, एयर ट्यूब्स और ट्रैकियल ये कहाँ पाया जाता है, ये सिर्फ जो है found only, found only insect, insects, समझे? ये होप सो कि कॉकरोच वाला आपको समझ आया है कि जो मैं बताना चाह रही थी कि कॉकरोच में गैसेस जो है, दो गैसेस है हमारी रेस्पिरेटरी, एक है कार्बन डाइऑक्साइड, एक है ऑक्सीजन, इन दोनों का डिफ्यूजन कैसे होता है। तो इसमें शॉर्ट में यही था, जब जिस एयर में ऑक्सीजन ज्यादा है जिससे हम सांस लेते हैं वो पहले स्पाइरिकल में जाएगी, आफ्टर that वो ट्रैकियल ट्यूब में आएगी, यहाँ पे गैसेस डिफ्यूज हुई और हर एक सेल को सप्लाई कर दी गई। लेकिन जो सेल से जो अंदर जो है गैसेस दूसरी भी तो बाहर आएगी, कार्बन डाइऑक्साइड, जब सेल से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रही है वो जाएगी ट्रैकियल ट्यूब में, आफ्टर that spiracle से वो बाहर निकल जाती है। एयर ट्यूब और ट्रैकियल जो है सिर्फ इंसेक्ट्स में होता है। ओके, अब बात करते हैं अर्थवॉर्म। अब मैं आपको इसका डायग्राम भी दिखाती हूँ। ये देखो, ये कॉकरोच का डायग्राम है, यहाँ पे ट्रैक, ट्रैक ये देखो साइड, यहाँ पे साइड में ये चीज प्रेजेंट रहती है, ठीक है, ट्रैकियल, इनको ट्रैकिया बोला जाता है, ठीक है जी। ये कॉकरोच का आपकी बुक में इमेज बना हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हो। अब देखो मैं बात कर रही हूँ अर्थवॉर्म की सबसे पहले। अब मैंने क्या बोला था कि सब में जो है अर्थवॉर्म, सब में जो है सांस लेने का रेस्पिरेटरी सिस्टम अलग-अलग है। तो ये जो अर्थवॉर्म है वो स्किन के थ्रू जो है ब्रीद करते हैं, यहाँ पे लिख सकते हो breathe through, breathe through skin, ये स्किन के थ्रू सांस लेते हैं। जो इनकी स्किन होती है अर्थवॉर्म की वो मॉइस्ट होती है, मतलब गीली सी होती है, मॉइस्ट एंड स्लिमी टच होता है, slimy touch, slimy on touch.
ठीक है, ऑन टचिंग कह सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे गैसेस जो हैं, gases easily passes through, easily, easily passes through it, it. समझे मैंने क्या बोला? अर्थवॉर्म में यही है, अगर आपको पूछा जाए कि अर्थवॉर्म कैसे सांस लेते हैं तो आप कहोगे बाय स्किन, ठीक है, वो अपनी स्किन के थ्रू सांस लेते हैं। अगर आप देखते हो कि अगर पूछा जाए कि उनकी स्किन कैसी है अर्थवॉर्म की, तो आप सेकंड क्वेश्चन में ये लिख सकते हो moist and slimy on touching. और अगर आपको बोला जाए कि यहाँ पे गैसेस, मतलब ये जो, क्योंकि ये स्किन के थ्रू सांस लेते हैं तो यहाँ से गैसेस जो है इजीली पास कर जाती हैं। या आपने कभी किया होगा कि कई बार जैसे बारिश होती है तो अर्थवॉर्म बाहर आते हैं, तो आप क्या करते हो, उसके ऊपर सॉल्ट डाल देते हो, अर्थवॉर्म के ऊपर सॉल्ट डाल देते हो तो वो मर जाते हैं। उसका रीजन क्या है कि जब आप सॉल्ट डालते हो तो ऑक्सीजन की सप्लाई हो नहीं पाती, स्किन के थ्रू वो सांस लेते हैं, तो वो जो है जब सप्लाई ऑक्सीजन की नहीं मिलेगी तो वो मर जाएँगे। तो कहने का मतलब ये है कि अर्थवॉर्म जो है स्किन के थ्रू सांस लेते हैं। अब बात करते हैं जो फ्रॉग। अब देखो फ्रॉग में, क्योंकि फ्रॉग लैंड पे भी रहता है, पानी में भी रहता है। टैडपोल जो है, टैडपोल ये पानी में होते हैं, ठीक है, और फ्रॉग जो है लैंड पे रहता है, मतलब ये वाटर में रहता है और ये लैंड में रहता है, ठीक है। अगर मैं इसमें फ्रॉग की बात करूँ तो अगर आप कह सकते हो कि इसमें जो है पेयर ऑफ लंग्स होते हैं, जैसे ह्यूमन के होते हैं वैसे ही इनमें लंग्स होते हैं, पेयर जो है पाया जाता है। दूसरा है कि अगर इसकी स्किन की बात करें, फ्रॉग के स्किन की बात, तो आप लिख सकते हो कि जो इसकी स्किन है, मतलब इसमें ये स्किन के थ्रू भी सांस लेते हैं और लंग्स के थ्रू भी सांस लेते हैं, ठीक है। मतलब फ्रॉग जो है स्किन के थ्रू भी सांस लेते हैं, लंग्स के थ्रू। जब ये टैडपोल होते हैं तब ये स्किन के थ्रू सांस लेते हैं, जब ये पूरे मैच्योर हो जाते हैं तो ये लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं। जो इनकी स्किन होती है जो फ्रॉग की, वो मॉइस्ट और स्लिपरी होती है, मॉइस्ट एंड स्लिपरी। ये मैं आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ, क्वेश्चन कैसे भी घुमा सकते हैं। आपको पूछा जा सकता है कि फ्रॉग्स में लंग्स होते हैं कि स्किन होती है, मतलब स्किन के थ्रू सांस लेते हैं या लंग्स के थ्रू, तो आप लिखोगे बोथ, ये स्किन के थ्रू भी लेते हैं, लंग्स के थ्रू भी लेते हैं। स्किन में तब लेते हैं जब ये पानी में बॉर्न होते हैं, टैडपोल्स होते हैं। अगर ये मैच्योर हो जाते हैं तो फिर ये लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं, ठीक है। आपको पूछा जा सकता है इसमें लंग्स कितने होते हैं, तो पेयर होता है लंग्स का, ठीक है। और इनकी जो स्किन होती है वो मॉइस्ट एंड स्लिपरी होती है। अब देखो ये तो बात हुई लैंड की, तो जो एनिमल लैंड पे रहते हैं, लैंड पे जितने भी एनिमल रहते हैं मोस्ट ऑफ द एनिमल में हम कह सकते हैं कि लंग्स होते हैं, लंग्स के थ्रू ही सांस लेते हैं, ठीक है। लेकिन अब ब्रीदिंग जो है, अब देखो सिर्फ सारे एनिमल जो है लैंड पे तो नहीं रहते, कुछ पानी के अंदर भी रहते हैं, अंडर वाटर, तो वहाँ पे ब्रीदिंग किस प्रकार होती है उसको भी समझना पड़ेगा। तो अगर मैं फिश की बात करूँ तो जो फिश होती है, फिश में होते हैं गिल्स, ये गिल्स के थ्रू सांस लेते हैं, ठीक है, ब्रीथ थ्रू गिल्स। ये जो है फिश जो है गिल्स के थ्रू सांस लेती है। तो यहाँ पे ये प्रोजेक्शन ऑफ, इसको बोला जाता है projection of, of the skin, ठीक है। अब ये जो है कह सकते हो कि गिल्स जो है ये जो सांस लेते हैं ये पानी के अंदर, जो वाटर के अंदर डिसॉल्व वाटर का लिख सकते हो, use, use dissolved, dissolved, dissolved oxygen, oxygen from water. तो पानी के अंदर जो ऑक्सीजन घुली होती है ये उसका यूज करके जो फिश है सांस लेती है। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए फिश कैसे सांस लेती है, आप लिखोगे गिल्स, गिल्स के थ्रू। तो ये जो गिल्स हैं किसको यूज करते हैं, तो आप लिखोगे डिसॉल्व ऑक्सीजन फ्रॉम वाटर, ठीक है। अब देखो जो गिल्स हैं यहाँ पे, जो फिश के गिल्स की बात कर रहे हैं, ये लिखोगे ऐसे, ये तो ये well supplied, well supplied, supplied well, uh, blood vessels होती हैं, blood vessels for exchange of gases, for exchange of, change of gases. अब देखो एक चीज और बताती हूँ, जैसे ये है, मैं आपको इसका डायग्राम दिखाती हूँ फिश का। ये देखो ये फिश का डायग्राम है जो आपकी बुक में है, ये गिल्स होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि ये जो है माउथ के थ्रू, इसका माउथ कभी ओपन होता है कभी बंद होता है, तो ये माउथ के थ्रू जो है सांस लेती है। कभी ये माउथ ओपन होता है कभी ये क्लोज होता है। अब देखो जब एयर इस जो वाटर है इसके थ्रू पास करेगा, ठीक है, पानी के अंदर जब फिश सांस लेती है तो यहाँ पे ये जो पास करेगा तो यहाँ पे गिल्स जो है खुल जाते हैं, ठीक है। गिल्स जो है मतलब इनके थ्रू जो है एयर पास करती है, गैसेस डिफ्यूज होती हैं। अब अगर मैं यही क्वेश्चन पूछूँ कि फिश जो है पानी के अंदर जो है वाटर के अंदर जो डिसॉल्व ऑक्सीजन होती है।
डिजॉल्व ऑक्सीजन वो कम होती है, लेकिन लैंड पे तो ऑक्सीजन ज़्यादा होती है, ठीक है। लैंड पे तो ऑक्सीजन ज़्यादा होती है, लैंड पे ऑक्सीजन भी ज़्यादा है, लेकिन फिश जब लैंड पे होती है तो वो मर जाती है। क्यों मर जाती है? ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। अब देखो जब लैंड के ऊपर होती है तो ये जो गिल्स हैं, क्योंकि ये तभी खुलते हैं जब पानी जो है माउथ के अंदर जाता है, तो यहाँ से ये ऑक्सीजन लेती है। लेकिन जब ये लैंड पे होती है तो ये गिल्स जो है चिपक जाते हैं, ऑक्सीजन की सप्लाई बंद हो जाती है, इनको ऑक्सीजन प्रॉपर मिलती नहीं है, जिसकी वजह से ये मछली जो है मर जाती है, ठीक है। तो पानी के अंदर जो ऑक्सीजन होती है वो कम होती है, लेकिन ऑक्सीजन जो है लैंड के ऊपर ज़्यादा होती है। अब देखो इसमें एक और चीज़ मैं बताती हूँ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था आपकी नॉलेज के लिए, आपको पता होना चाहिए। अब देखो फिश की बात कर ली, ये पानी के अंदर गिल्स के थ्रू सांस लेती है, यहाँ पे प्रोजेक्शन ऑफ स्किन बोला जाता है इसको, ठीक है। अब देखो इसी तरह ये तो एनिमल की बात करी हमने, अगर मैं बात करूँ प्लांट्स के बारे में, अब देखो प्लांट्स में क्या होता है, ये कोई प्लांट है, यहाँ पे ये सॉइल है, ठीक है, और ये इसकी रूट्स होती हैं, ठीक है, यहाँ पे सॉइल है, ये सॉइल है और ये इसके रूट्स हैं। अब देखो जो रूट्स हैं take up air from air space, यहाँ पे एयर स्पेस होते हैं, ठीक है, यहाँ से जो है root take up air, root जो है इसके थ्रू ऑक्सीजन को ऊपर लेके जाते हैं, ठीक है, एयर स्पेस। तो कहने का मतलब है आप लिखोगे यहाँ पे कि जो रूट्स हैं, पहले अगर मैं रूट्स की बात करूँ तो रूट्स को जो है need oxygen to generate energy. Roots को अगर एनर्जी ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो ये जो है सर्वाइव नहीं कर पाएँगी और रूट जो है पौधा डैमेज हो जाएगा। तो रूट्स को नीड होती है ऑक्सीजन की टू जनरेट एनर्जी, ठीक है। तो रूट सेल्स होते हैं, क्लियर। अब रूट जो है ये रूट क्या करती है, take up, take up air from, from the air spaces, ठीक है, एयर स्पेसेस। तो ये जो है कहाँ प्रेजेंट होती है, present, present between soil particle, soil particle, soil particle में एयर स्पेस जो है प्रेजेंट रहती है। तो कहने का मतलब ये है कि ये देखो इसका डायग्राम जो आपकी बुक में समझाना चाहे मैं उसको समझा देती हूँ। ये देखो ये सॉइल पार्टिकल है, ये सॉइल पार्टिकल है सारे, मिट्टी है, और ये रूट्स हैं, ये प्लांट की रूट्स है, ये वाली रूट है, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो ये जो येलो कलर का बीच में पोर्शन दिखा रखा है, this is a ये एयर स्पेस मतलब हवा के लिए, जैसे आप क्या करते हो घर में गमला लगाते हो तो गमले में प्लांट जब लगाए जाते हैं तो आप माली को बोलते हो इसकी गुडाई कर दो। उसका कारण क्या है, आप जब उसकी गुडाई करते हो तो ये जो मिट्टी के कण आपस में चिपक जाते हैं उसमें गैप आ जाता है, तो ऑक्सीजन जो है रूट को प्रॉपर मिलती है और पौधा जो है अच्छी तरह ग्रो कर पाता है। तो मतलब कि यहाँ पे कहने का मतलब है ये जो बीच में स्पेसेस हैं, एयर स्पेस है, इसकी वजह से रूट्स को अच्छी ऑक्सीजन मिलती है और पौधा जो है अच्छा फलता फूलता है। तो कहने का मतलब है चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो प्लांट हो, सबको जो है सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। विदाउट ऑक्सीजन कोई भी सरवाइव नहीं कर पाएगा। तो कहने का मतलब है जो respiration है, respiration जो है एक जो है vital biological, biological, vital biological process है, ठीक है, वाइटल बायोलॉजिकल प्रोसेस है। तो जितने भी ऑल organism है, organism, organism चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, ठीक है, एनिमल्स हो, ठीक है, प्लांट हो, एनिमल्स हो, चाहे ह्यूमन हो, ठीक है, उनको सरवाइव करने के लिए जो है मतलब उनको एक तो सांस लेना पड़ेगा, ठीक है, और need to respire, need to respire to get energy, get energy, ताकि उनको एनर्जी भी मिले और सर्वाइवल में हेल्पफुल हो, सर्वाइवल, ठीक है, सर्वाइवल में हेल्पफुल हो। अब अगर मैं बात करूं कि अब एक और चीज बताती हूँ प्लांट्स के बारे में, एक तो ये हो गया। अगर मैं प्लांट्स की बात कर रही हूँ तो देखो प्लांट्स में जो है अंदर जो जाएगी यहाँ पे इन गैस है ऑक्सीजन, और आउट जो है गिव आउट, मतलब इन मतलब डिपेंड करता है, जैसे अब कार्बन डाइऑक्साइड जो है पौधों को चाहिए तो ये इन हो गई और आउट में ये ऑक्सीजन देते हैं डे टाइम में। अगर रात की टाइम करें तो उल्टा होता है, ठीक है, मतलब दिन टाइम में जो फोटोसिंथेसिस होता है उसमें पौधे जो है कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं और ऑक्सीजन देते हैं। रात के टाइम उल्टा होता है, ये इसको अंदर लेते हैं और ये आउट करते हैं रात के टाइम, क्योंकि रात के टाइम फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता नहीं, because of वहां पे जो है सनलाइट प्रेजेंट नहीं होती। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस तब होता है पौधों में जब वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड भी हो, सनलाइट भी हो और वाटर प्रेजेंट हो। अब देखो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये इन हुआ और ये आउट हुआ, ये कौन सा है, डे टाइम का। पौधे डे टाइम में ऐसे करते हैं। और अगर नाइट टाइम की बात करूं तो कहा जाता है कि रात के टाइम पौधों के नीचे नहीं सोना चाहिए, ये रात को ऑक्सीजन लेते हैं और आउट क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है।
मतलब इन रात को जो है ऑक्सीजन लेते हैं और आउट करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब देखो आप यहाँ पे कर सकते हो कि इन द सेल यहाँ पे ऑक्सीजन जो है जब ब्रेक डाउन होएगी, ब्रेक डाउन, तो ये ग्लूकोज, ग्लूकोज, ठीक है, ऑक्सीजन ब्रेक डाउन होती है ग्लूकोज में, यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ठीक है। अब जैसे लीव्स ऑफ प्लांट्स हैं, पौधों के जो पत्ते होते हैं, ठीक है, इनको food factory of the plant भी बोला जाता है। तो यहाँ पे छोटे-छोटे लीव्स के अंदर, मतलब ये कोई लीव है तो इसमें छोटे-छोटे स्पोर्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पे spores have, have tiny spore, यहाँ पे स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये स्टो-, जो स्पोर्स होते हैं उसमें स्टोमेटा होता है, स्टोमेटा। तो गैसेस जो है इसके स्टोमेटा के थ्रू ही एक्सचेंज होती हैं। स्टोमेटा क्या करता है, exchange gases, exchange of gases. Gases कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ठीक है। अभी मैं शॉर्ट में बता देती हूँ कि इसमें क्या था, जो प्लांट है वो कार्बन डाइऑक्साइड दिन के टाइम लेते हैं और ऑक्सीजन देते हैं, बट रात को ये उल्टा प्रोसेस हो जाता है, ऑक्सीजन लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इसलिए पौधों के नीचे नहीं सोना चाहिए। अब ऑक्सीजन जब ब्रेक डाउन होएगी ग्लूकोज में तो ये क्या देगी, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। कार्बन डाइऑक्साइड तो वेस्ट है और यहाँ पे वाटर जो है यूजफुल प्रोडक्ट है। Is this clear? अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे पौधों के, अ, जो, अ, पत्ते होते हैं उनमें टाइनी स्पोर्स होते हैं, तो इन स्पोर्स में स्टोमेटा होता है, पत्तों के नीचे जो है स्टोमेटा होता है, वो गैसेस को एक्सचेंज करता है। तो इसी के थ्रू जो है प्लांट, लीव्स ऑफ प्लांट्स को food factory of the plant भी बोला जाता है, because of, क्योंकि ये खाना जो है तैयार करते हैं। तो ओवरऑल नटशेल स्टोरी ये निकली respiration या ब्रीदिंग से, जो अभी आपने सीखा है, इससे आपको ये सीखने को मिला कि कोई भी एनिमल हो, एनिमल हो, प्लांट हो, ठीक है, प्लांट हो, इन सबको या ह्यूमन हो, इन सबको जो है सर्वाइवल करने के लिए एक तो जो है ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है, ऑक्सीजन चाहिए, और यहाँ पे जब ऑक्सीजन का ब्रेकडाउन होएगा तो वो उनको ग्लूकोज एनर्जी प्रोवाइड कराएगा, और सर्वाइवल में respiration जो है काफ़ी हेल्पफुल रहता है, तो इसके बिना आप सर्वाइव नहीं कर सकते। तो कहने का मतलब है हो सक-, हो सकता है कि आपको जो है ये टॉपिक थोड़ा सा मुश्किल भी लगे जिन्होंने पहली बार पढ़ा है, तो मेरी रिक्वेस्ट ये है आप फर्स्ट वीडियो देखो, फर्स्ट वीडियो के बाद ही इसमें शिफ्ट करना, ठीक है। अगर आप फर्स्ट समझोगे तभी ये समझ आएगा। होप सो कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा, जहाँ कुछ सीखने को मिला, तो आप मेरे वीडियो को जो है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो। Thank you very much.